23 अगस 2013 यानि वो दिन जब लैंडर विक्रम चांट की सतय पर उत्रा था करीब 11 दिनों में रोवर प्रग्यान ने चांट से जुड़ी तमाम जानकारी को लैंडर विक्रम के जरीए इस रोग के हेड़कॉर्टर तक भेजा है वो जानकारी जिसे हासल करने के लिए दुनिया भर के बड़े से बड़े देश जुटे हुए है चांट पर सूर्यास्त होने की वज़े से रोवर प्रग्यान स्लीप मोड में जा चुका है लेकिन अब तक के मिशन में इस रोग को क्या कुछ पता चला, प्रग्यान को क्या मिला, आगे किस चीज की उमीद है और दोबारा मिशन कितने दिन में शुरू होने वाला है ऐसे तमाम सवालों का जवाब आपको मेलेगा इस रिपॉर्ट में पिछले करीब 11 दिनों में चांद की सतह पर उतरे लेंडर विक्रम और रोवर प्रग्यान ने हर जानकारी को इस रोग के हेड़कॉर्टर तक पहुँचाया सलफर की खोज हो या ऐलमीनियम का पता, केलिशियम की मौचूद्की हो या फिर आयरन का ग्यान पैंगलूरू तक हर वो जानकारी पहुची, जिसका इंतजार वहाँ बैठे वैग्यानिकों को बड़सो से था लेकिन अब प्रग्यान सलीप मोड पर जा चुका है, इस रोग्यान रोवर ने अपना काम पूरा कर लिया है इसे अब सुरक्षी जगह पर सलीप मोड में सेट किया गया है, इसमें लगे दोनों पेलोड, APXS और LIBS अब बंद है इन पेलोड से डिटा लेंडर के जरिये परत्वी तक पहुचा दिया गया है, बैटरी पूरी तरह से चार्ज है रोवर को ऐसी दिशा में रखा गया है कि 22 सितंबर 2023 को जब चांद पर अगला सूर्द होगा, तो सूर्द का परकाश सौर पैनलोग पर पड़ेगा इसके रिसीवर को चालू रखा गया है, उमीद की जा रही है कि 22 सितंबर को ये फिर से काम करना शुरू करेगा चांद पर अपनी करीब करीब 11 दिन की जरनी के बाद रोवर प्रग्यान स्लीप मोड में है ऐसा इसलिए क्योंकि वैग्यानिकों के मताबिक चंदर्मा पर 14 दिनों तक रात और 14 दिनों तक सूरज रहता है 14 दिन की इन रातों में तापमान माइनस 200 के नीचे चला जाता है ऐसे में प्रग्यान की हिफासत के लिए इसे स्लीप मोड में डालना जरूरी है चंदर्मा पर लेंडिंग के करीब 14 घंटे बाद इस रोवर के चंदर्मा पर उतरने की पुष्टी की थी अब तक के सफर में रोवर प्रग्यान ने लेंडिंग पॉइंट से करीब 100 मीटर की दूरी तै कर ली है एक सेंटिमीटर प्रती सेकंड की रफ्तार से रोवर प्रग्यान ने चंदर्मा पर सफर किया है जिसके बाद 100 मीटर की दूरी तै करने में उसे करीब 11 धिल लगे विक्रम लेंडर ने चंदरमा की उस डार्क जोन में एंट्री ली है जहां दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुचा है इसी लिए रोवर प्रग्यान की लेंडर विक्रम के जरीए आई हर जानकारी पर दुनिया भर के विग्यानिकों की नजर है पहली कामियाबी चांद पर भुकम का पता इसरों ने बताया कि चंदरमा 3 के विक्रम लेंडर पर लगें इंस्ट्रूमेंट ओफ लूनर सिस्मिक एक्टिमिटी यानि आई एलसे पेलोड ने चंदरमा की सथे पर भुकम की घटना को रिकॉर्ड किया दावे के मताबिक ये भुकम 26 अगस्त के करीब आया होगा दूसरी कामियाबी चंद पर सिल्फर की पुष्टी इसरों के मताबिक रोवर पर ग्यान के जरीए मिली जानकारी से चंद के साउथ पोल पर सिल्फर, ऐल्यूमिनियम, कैलशियम, आयरन, क्रोमियम और टाइटेनियम के होने का पता लगा है इसके लावा चंद पर मेगनीज, सिलिकॉन और आक्सीजन भी है तीसरी कामियाबी चंद पर प्लाजमा मिला इसरों के मताबिक लेंडर विक्रम के जरीए उन्हें तमाम जानकारी हासिल हो रही है जिसमें से एक साउथ पोल पर प्लाजमा की खोच है इसरों वेग्यानिकों की माने तो लेंडर विक्रम में लगे रंभा एलपी ने च्यांद पर प्लाजमा के होने की खोच की है शौथी कामियाबी साउथ पोल पर तापमान इसरों की माने तो चंदर्मा के साउथ पोल पर अलग-अलग गहराई के गड़े हैं और अलग-अलग गहराई के तापमान में काफी अंतर है साउथ पोल की सथेय पर जहाँ टापमान 50 डिग्री संसियस है वहीं 80 mm की गहराई में माईनस 10 डिग्री संसियस तक का तापमान है प्रग्यान रोवर में लगे सेंसर अब तक के सबसे बहतर सेंसर कही जा रही है इसका सबूत है 27 अगस्त को प्रग्यान का एक सीधे रास्ते से गुजरते हुए तुरंट अपनी दिशा से मुड़ना इसरो के मताबिक प्रग्यान को उस रास्ते पर चार मीटर के गड़े के होने का पता लगा जिसके बाद प्रग्यान ने खुद अपना दूसरा रास्ता चुना इस वक्त प्रग्यान सिलीप मोड में है लेकिन वरकिंग है उमीद की जा रही है कि 22 सितंबर को जब चंदर्मा पर सूरस की पहली करन पड़ेगी तब प्रग्यान फिर जागेगा और चांद की सते से जुड़ी जानकारी को उसरो हेड़कॉर्टर तक भिजेगा